अलख निरंजन।
प्रणाम महाराज, ये लीजिए।
मूर्ख, हम नौकरों के हाथ से भिक्षा नहीं लेते।
लेकिन महाराज, मालकिन,
इस घर की मालकिन से कहो कि अगर हमें भिक्षा देनी है तो स्वयं आकर दे, वरना हम खाली हाथ लौट जाएंगे और जिसका मतलब होगा सर्वनाश। जाओ।
छोटी मालकिन, कोई पागल साधु आया है, कहता है नौकरों के हाथ से भिक्षा नहीं लूंगा।
क्या हुआ? अरे अजीब पागल है, लाओ मैं देती हूँ।
हट जाओ, हट जाओ।
कहीं वही नाग तो नहीं जिसने गुरुजी को भी डसा था। कसम भैरवनाथ की, अब हम इसे छोड़ेंगे नहीं। बस मणि का पता चल जाए, फिर ना ये लड़की बचेगी ना उसके ये पहरेदार नाग।
कौन है आप लोग? अंदर कहाँ जा रहे हो?
हट जाओ, खबरदार! तुम लोगों में से हवेली के अंदर कौन गया था?
हमें कुछ नहीं मालूम। जा रहे हैं आप लोग?
तुम्हें नहीं मालूम तो फिर किसे मालूम?
आप अंदर नहीं जा सकते।
तुम्हारे गुरुजी कहाँ हैं? चल हट।
देखिए आप अंदर नहीं जा सकते।
तुम्हारा गुरु जब होश में आ जाए तो उसे बता देना कि राजा साहब ने सख्ती से कहलवाया है, आइंदा अगर तुम लोगों में से कोई हवेली की तरफ फटका तो उसे गोली से उड़ा दिया जाएगा, समझे? चलो हटो।
ये संसार हमें हमारे लक्ष्य तक पहुंचने नहीं देगा। लगता है सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगा।
पिछले 15 वर्षों से जिस उद्देश्य के लिए हमने तुम्हें बंद कर रखा था, आज उसे पूरा करने का समय आ गया है। हमें वो मणि चाहिए और उसे पाने के लिए हमें तुम्हारी सहायता की आवश्यकता है। तुम कोई साधारण जीव नहीं, हमारी साधना का वो फल हो जो संसार का कोई भी कठिन से कठिन काम कर सकता है, जो किसी मनुष्य की शक्ति से बहुत दूर है। हो सकता है उस मणि को पाने के लिए तुम्हें कई लोगों की हत्या करनी पड़े, लेकिन जो भी बाधा तुम्हारे रास्ते में आए हमेशा के लिए मिटा दो उसे। एक बात और, उस मणि तक पहुंचने की महत्वपूर्ण सीढ़ी है वो लड़की नीलम। उस रास्ते से जाओगे तो ये काम तुम्हारे लिए और भी आसान हो जाएगा। हमारे लक्ष्य को पाने के लिए तुम्हें ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि हमने अपनी माया से तुम्हें वो शक्ति पैदा कर दी है कि तुम्हारी आवाज सुनकर कोई भी तुम्हारी तरफ खींचा चला आएगा। जाओ, हमारी सब शक्तियां तुम्हारे साथ हैं। और सुनो, ये माला देख रहे हो, इसका एक एक मनका हमारी सिद्धि का फल है। जब तक ये माला तुम्हारे गले में रहेगी तुम हमारे बंधन में रहोगे और तुम जो कुछ भी करोगे हमें मालूम होता रहेगा। हमें धोखा देने की कोशिश की तो तुम्हारा क्या होगा ये तुम अच्छी तरह जानते हो। जाओ। भैरव, भैरव, भैरव।
कितना मीठा गाते हो, भगवान ने कितनी अच्छी आवाज दी है तुम्हें।
और भगवान ने जो तुम्हें दिया है उसकी तो कोई कल्पना भी नहीं कर सकता।
जी।
किसी बादशाह ने हमारे देश की खूबसूरती को देखकर कहा था कि अगर धरती पर कहीं स्वर्ग है तो वो यही है, यही है, यही है। और तुम्हें देखकर लगता है कि उस स्वर्ग की कोई अप्सरा है तो वो तुम हो, तुम हो, तुम हो।
तुम कौन हो?
हवा का एक झोंका जो उधर से आया और इधर चला जाएगा।
तुम रहते कहाँ हो?
हसीनों के दिल में।
<laughs> करते क्या हो?
मोहब्बत हर खूबसूरत चीज से। तुम भी तो बहुत खूबसूरत हो।
सच कहता हूं, पता नहीं कभी तुमने अपने आप को गौर से देखा है या नहीं, मगर मेरी नजरों से देखो तो तुम्हें यकीन हो जाएगा कि इस दुनिया में तुमसे ज्यादा खूबसूरत कोई नहीं।
बातें अच्छी बना लेते हो। कहाँ जा रहे हो?
नवलगढ़, मेरी माँ रहती है वहां। बहुत अरसे के बाद अपने घर जा रहा हूं। तुम तो राजा साहब की पोती नीलम हो ना?
तुम कैसे जानते हो?
मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूं।
तुम मेरे दादाजी से मिले हो?
लेकिन जब उन्हें मिलूंगा तो उनसे जरूर कहूंगा कि उनकी नीलम बहुत खूबसूरत है। पहली मुलाकात में ही उसने आनंद का दिल जीत लिया।
तो तुम्हारा नाम आनंद है?
हाँ। अच्छा मैं चलता हूँ, फिर मिलेंगे।
कब?
जब तुम चाहो। मेहरबान होके बुला लो मुझे चाहे जिस दम, मैं गया वक्त नहीं कि फिर आ ना सकूं।
<laughs> तो फिर कल यहीं मिलेंगे, आओगे ना?
Bye bye.
Bye bye. Hi aunty.
लो बिट्टू आ गई।
आओ बेटी।
आओ, आप भी यही Prince Charming? How are you?
Fine, how are you?
Fine, thank you.
कहाँ से आ रही हो बेटी?
ऐसे ही जरा घूमने गई थी आंटी। मगर आप लोग कहाँ रहते हैं? कुमार, तुम तो कई दिनों से नजर ही नहीं आए।
वो
भाई कुमार, हमें तुमसे बहुत बड़ी शिकायत है।
जी?
बिट्टू शहर से आकर अकेली पड़ गई है। तुम लोग हम उम्र हो, कभी कभी मिलते रहा करो।
छोड़िए दादाजी, हमारे लिए इनके पास टाइम कहाँ है।
जी कल से रोज हाजिर हो जाऊंगा।
बेटी कभी तुम भी घर आओ ना।
जरूर आंटी। अरे बैठिए ना।
नहीं बेटी, बहुत देर से बैठे हैं, अब चलते हैं। आप भी कभी घर आइए ना।
हाँ, बिट्टू के साथ आऊंगा।
अच्छा
ओके आंटी,
जीते रहो।
Bye See you.
Bye Neelam, see you.
दादाजी।
हाँ?
ये गायत्री आंटी क्या चीज है?
क्या मतलब?
कहीं लाइन तो नहीं मार रही आप पर?
अरे शरीर कहीं की।
बलराम, अरे बलराम, न जाने ये सुसरा बलराम कहाँ मर गया।
मुंशी जी।
हाँ जी।
ये बलराम कौन है?
आज ये अपना ड्राइवर है। कल सुबह बिटिया रानी को शहर जाना है।
मुझे जाना है?
और नहीं तो क्या मुझे जाना है? अरे मैंने तुम्हारे लिए एक बेहतरीन एम्बेसडर गाड़ी का बंदोबस्त किया है, उसके पीछे एक मारुति वैन का बंदोबस्त किया है, उसके अंदर चलता फिरता रसोई घर भी है। हमारी बिटिया रानी को रास्ते में खाने पीने की तकलीफ नहीं होनी चाहिए ना।
मुंशी जी।
हाँ।
आप मुझे यहाँ से भगाना चाहते हैं?
हाँ।
कोई तकलीफ है आपको मुझसे?
सच नीलू, तुमने जाने का इरादा बदल दिया?
इतने अच्छे दादाजी को छोड़कर कौन जाता है? अब तो मैं यही रहूंगी अपने दादाजी के पास। मुंशी जी, जाने का प्रोग्राम कैंसिल।
जी एकदम कैंसिल।
मुंशी जी, कुछ सुना आपने?
जी जी सुना भी और देखा भी।
इस हवेली में पहली बार बिट्टू के चेहरे पर खुशी देखी है और बिट्टू की खुशी हमारी खुशी है। आज हम सेलिब्रेट करेंगे।
दुख के अब दिन बीतत नाही।
मुंशी जी, आपको चढ़ गई है।
जी जी, हाँ मुझको
दुख के दिन बिताते बिताते आप 7 गिलास पी चुके हैं।
सात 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 का ये आंकड़ा सारे साथी की तरह मेरे पीछे पड़ गया है। आसमान में सात रंग, जमीन में सात समंदर, और मेरे घर में मेरी सात सालियां जैसे सात गालियां।
मुंशी जी, सालियां गालियां नहीं होती। हमने शादी नहीं की, लेकिन ये मालूम है कि सालियां जो हैं वो आधी घर वालियां होती हैं।
आधी घर वालियां। अरे एक का बोझ उठाते उठाते मेरी कमर झुक गई, मेरी सांस जहां थी वहीं के वहीं रुक गई। बड़ी मुश्किल से उन सब की शादियां की थी, खर्चा कर कर के अपनी बर्बादियां की थी। मगर वाह रे मुंशी तुम्हारी लाल, तू किस्मत का धनी है। अबे तेरे पीछे शनि है, वो फिर सातों की सातों फिर वापस तेरे घर की कुंडली में आन टपकी। सात सहेलियां खड़ी खड़ी फिर से ठप्पू लगाए घड़ी घड़ी। सरकार, आप उन सातों से शादी कर लीजिए।
मुंशी जी क्या बकवास कर रहे हैं आप?
हाँ, एक से कर लीजिए।
बलराम,
नहीं वो नहीं चलेगा, आप करिए।
मैं बलराम ड्राइवर को बुला रहा हूं। आप बिल्कुल ड्रंक हो चुके हैं, वो आपको गाड़ी में डालकर घर तक छोड़कर आएगा।
घर सरकार, घर मत भेजिए मुझे, काले पानी भेज दीजिए। वो घर नहीं है सरकार, वो नरक है।
मुंशी जी, घर नर्क नहीं होता, स्वर्ग होता है।
अरे स्वर्ग आपके लिए होता होगा, मेरे लिए तो नरक है। मेरे घर का ये हाल है, बीवी तलवार है और ये सर ढाल है। सरकार मुझे उस घर से बचाइए, अपने चरणों में मुझे थोड़ी सी जगह दे दीजिए। थोड़ी में थोड़ी सी जगह चरणों में, अरे अपने चरणों में, अरे चरणों में भी नहीं, अरे साथी हाथ बटाना, देख अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, हाथ ही साथ बटाना।